नमस्कार बच्चों, संस्कृत कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आप सभी स्वस्थ होंगे। आज मैं आपको संस्कृत में मम परिचय यानी कि मेरा परिचय, खुद का परिचय देना सिखाऊंगी, जो कि बहुत ही सरल भाषा में है। आप देखेंगे कि इसमें काफ़ी शब्द बिल्कुल हिंदी जैसे ही हैं, सिर्फ आपको विसर्ग और हलंत का ध्यान रखना है। विसर्ग शब्द के पीछे जो बिंदियाँ रखते हैं, मैं एक एक शब्द का अर्थ बताऊंगी, आपको ध्यान से सुनना है और अपना परिचय स्वयं लिखना सीखना है। जैसे इसमें मैंने किसी रमेश नाम के बच्चे का परिचय लिया है, इसी प्रकार उसकी जगह आप अपना नाम लिखकर स्वयं का परिचय दे सकते हैं। आइए देखते हैं। मम परिचय, मेरा परिचय। मम नाम रमेशः अस्ति। मम मीन्स मेरा, नाम रमेशः रमेश, अस्ति मीन्स है, मतलब मेरा नाम रमेश है। संस्कृत में बोलेंगे मम नाम रमेशः अस्ति। मम कक्षा सप्तमी अस्ति। इसमें लिखा हुआ है मम यानी मेरी, कक्षा यानी क्लास, सप्तमी यानी सातवीं, सातवीं क्लास है। इसकी जगह आप षष्ठी यानी कि छठी क्लास अपनी लिख सकते हैं, या यदि आप एट्थ क्लास में पढ़ते हैं तो अष्टमी लिख सकते हैं। अगली लाइन है मम विद्यालयस्य नाम राजकीय सर्वोदय उच्चतर विद्यालय करोल बागः अस्ति। इसकी जगह आप लिख सकते हैं मम विद्यालय नाम कैम्ब्रिज विद्यालय डबरा अस्ति। मम मीन्स मेरा, विद्यालय मीन्स स्कूल, नाम नाम बिल्कुल वैसे ही है जैसे हिंदी में लिखा जाता है, और आगे स्कूल का नाम है, अस्ति मीन्स है। अगली लाइन है मम पितुः नाम श्रीमान दिनेशः अस्ति। मम मीन्स मेरे, पितु मीन्स पिताजी का नाम श्रीमान दिनेश है। इसकी जगह आपके पिताजी का जो भी नाम है आप लिख सकते हैं। मम मातुः नाम श्रीमती लता अस्ति। मम मीन्स मेरी, मातु मीन्स माताजी का नाम श्रीमती लता अस्ति मीन्स है, श्रीमती लता है। इसी प्रकार इसमें जैसे आप घर में अपनी मम्मी से या भाई बहन से बोलचाल की भाषा में पूछ सकते हैं तुम्हारा नाम क्या है, तो आप बोलेंगे तुम नाम किम अस्ति। इसके आगे मैं आपको अगले वीडियो में और भी चीज़ों का परिचय दूंगी। तब तक आप इसे ध्यान से सुनें और इसका कार्य अपनी नोटबुक के अंदर करें। धन्यवाद।